नमस्कार, कक्षा 9 एक्सरसाइज 2.5 क्वेश्चन नंबर 6 का तीसरा भाग आज हम कर रहे हैं। यह 3/2x plus 1 का होल क्यूब, क्योंकि ये a plus b whole cube जैसा है तो हमारी जो सर्वसमिका है वो है a plus b whole cube बराबर है a cube plus b cube plus 3ab into a plus b। ये हमारी सर्वसमिका है। इस सर्वसमिका का हम प्रयोग करेंगे इस क्वेश्चन को हल करने के लिए। आइए देखते हैं। हमारे पास है 3/2x plus 1 का होल क्यूब। तो क्लियरली हमें दिखता है a किसके बराबर आएगा 3/2x के। A है 3/2x और b किसके बराबर है, b बराबर है 1 के। तो ये दो वैल्यूज हमने यूज करनी है, ठीक है। A का क्यूब यानी 3/2x का whole cube plus b cube, b किसके बराबर है 1 के, तो b का क्यूब यानी 1 का क्यूब प्लस 3 इंटू a, a कितना है 3/2x इंटू b, b कितना है 1 इंटू बड़ी bracket a plus b, a कितना है 3/2x प्लस 1। इसे हमने हल करना है, बड़े ध्यान से बड़े आराम से हल होगा। देखो ध्यान से, 3 का क्यूब 3 तिया 9 तिया 27, तो 3 का क्यूब हो गया 27 बटा 2 का क्यूब 2 दूनी 4 दूनी 8, x का क्यूब x cube plus 1 का क्यूब 1। इसमें कुछ मुश्किल नहीं है बच्चों। आगे देखिए, आगे हमने वो कहा था जो चीज ब्रैकेट के बाहर है इन तीन रकमों को आपस में पहले गुना कर लो। तो ये हो गया 3 तिया 9 इंटू एक्स इंटू 1, 9 एकम 9 इंटू एक्स, 9x बटा नीचे आ गया 2 और ब्रैकेट के अंदर है 3x बटा 2 प्लस 1। अब हम इसे हल करेंगे। इसे हल करने के लिए हमें पता है पहले ये इससे गुना होगा, उसके बाद ये इससे गुना होगा, राइट। आइए देखते हैं। 27x cube बटा 8, इसे ऐसे ही रहने दो। आगे है प्लस 1, इसको भी ऐसे ही रहने दो। आगे देखिए प्लस इंटू प्लस हो जाएगा प्लस। ये जब आपस में गुना होंगे तो देखो ये कट तो सकता नहीं, 2 9 से 2 3 से नहीं कट सकता, तो ऊपर वाली रकम ऊपर वाली से गुना कर दो। 9 तिये 27 बटा 2 दूनी 4, x गुना x x square plus, अब ये 9x बटा 2 जब 1 से गुना होगा तो ये ऐसे ही रह जाएगा, क्योंकि किसी भी नंबर को x 1 से गुना करो तो वो ऐसे ही रह जाता है। अब मैंने पहले भाग में किया था x की सबसे बड़ी घात सबसे पहले, उस हिसाब से ये x cube सबसे पहले आ जाएगा 27 बटा 8 x cube, फिर x square वाली रकम लिख दो, 27/4 एक्स स्क्वायर, फिर x वाली रकम लिख दो 9x/2, फिर बिना एक्स वाई जेड वाली रकम लिख दो x। ये हमारी जो प्रॉब्लम थी उसका विस्तार आ गया है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो समझ आया होगा। यदि ये वीडियो समझ आया है तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।